मन की बात के लिए एक साथ जुड रहे हैं दो दिन बार दिसंबर का महिना भी शुरू हो रहा है और दिसंबर आते ही साइकलोजी के लिए हम ऐसा ही लगता है कि चलिए बैस साल पुरा हो गया ये साल का आखरी महिना है और नए साल के लिए ताने बाने बुनना शुरू कर देते हैं इसी महिने नेवी डे और आंट फोर्सेस फ्लैक डे भी देश मनाता है हम सब को मालूम है 16 दिसम्मर को 1971 के युद्धिका स्वर्णिम जेनती वर्ष भी देश मना रहा है मैं सभी अवसरों पर देश के सुरक्षाबलों का स्मरन करता हूँ हमारे वीरों का स्मरन करता हूँ और विशे सुप से ऐसे वीरों को जन्म देने वाली वीर माताओं का स्मरन करता हूँ हमेशा की तरह इस बार भी मुझे नमो एप पर माई गौव पर आप सब के ढेल सारे सुजहाव भी मिले हैं आप लोगों ने मुझे अपने परिवार का एक हिस्सा मानते हुए अपने जीवन के सुखदुख भी साजा किये हैं इसमें बहुत सारे नवजवान भी हैं चात्र चात्राएं हैं मुझे वाकई भहुत अच्छा लगता है कि मन की बात का हमारा एक परिवार निरंतर बड़ातव हो ही रहा है मन से भी जूड रहा है और मकसद से भी जूड रहा है और हमारे गहरे होते रिष्टे हमारे भीतर निरंतर सकारत मक्ता का एक प्रभा प्रभाहित कर रहे हैं मेरे प्यारे देश्वासियों मुझे सीतापूर के ओजस्वी ने लिखा है कि अमर्त महोटसव से जूड़ी चर्चा है उन्हें खूब पसंदा रही है वो अपने दोस्तों के साथ मन की बात सुनते हैं और स्वाधिन्ता संगराम के बारे में काफी कुछ जानने का शीखने का लगातार प्रयास कर रहे हैं साथियों, अमरित महोत्सव सीखने के साथ ही हमें देश के लिए कुछ करने की भी प्रेडा देता है और अब तो देश भर में आम लोग हो या सरकारे है पंचायत से लेकर के पार्लामेंट तक अमरित महोत्सव की गुंज है अलगातार इस महोतसव से जूड़े कारकमों का सिलसिला चल रहा है ऐसा ही एक रोचक प्रोग्रेम पिछले दिन दिल्ली में हुआ आजादी की कहानी, बच्चों की जुबानी कारकम में बच्चों ने स्वाधिनता संग्राम से जूड़ी गाथाओं को पूरे मनोभाव से प्रस्थुत किया खास बात ये भी रही कि इसमें भारक के साथ ही नेपाल, मौरिशस, तंजानिया, न्यूजिलेंड और फिजी के स्टूडेंस भी शामिल हुए हमारे देश का महारत्न ओएंजिसी ओएंजिसी भी कुछ अलग तरीके से मृत्म होसा मना रहा है ओएंजिसी इन दिनों वैल फिल्ड्स में अपने स्टूडेंस के लिए स्टडी तूर का आयोजन कर रहा है इन तूर्स में युवाओं को ओएंजिसी को वैल फिल्ड अपरेशन्स की जानकारी दी जा रही है उद्देश ये कि हमारे उभरते इंजिनियर राष्ट निर्मान के प्रयासों में पुरे जोस और जुनूर के साथ हाथ बटा सके साथियों आज हादी में अपने जन जातिये समुधाय के योगदान को देखते हुए देश ने जन जातिये गवरोव सब्तावी मनाया है देश के अलग-अलग हिस्सों में इससे जुड़े कारकम भी हुए अंडबार, निकोबार, दिप्समों में जारवा और ओंगे ऐसे जन जातिये समुधाय के लोगों ने अपनी संस्कृति का जीवन प्रदर्शन किया एक कमाल का काम हिमाजल प्रदेश में उना के मिनियेचर राइटर रामकुमार जोसी जी ने भी किया है उन्होंने पोस्टे स्टेम पर है यहनि इतने छोटे से पोस्टे स्टेम पर नेता जी सुभाच चंदर भोष और पुर्व प्रदान मंतरी लाजबाद गुरु सास्तरी जी के अनोखे स्कैच बनाए हैं हिंदी में लिखे राम शब्दपर उन्होंने स्कैट तैयार किये जिसमें संख्षेप में दोनों मापुरोषों की जीविनी को भी उकेरा गया है मत्य प्रदेश के कटनी से भी कुछ साथियों ने एक यादगार दास्तान गोई कारकम की जानकारी दिये हैं इसमें रानी दुरगावती के अदम्य साहस और भरिधान की यादे ताजा की गए हैं ऐसा ही एक कारकम काशि में हुआ गोश्वामी तुलसिदास, संत कबीर, संत रहिदास, भारतें दुहर्चंद्र, मुन्सि प्रेमचन और जैसंकर प्रसाज जैसे महान विभूत्यों के सम्मान में तीन दिनों के महोत्सों का आयोजन किया गया अलग-अलग कालखन में इन सभी की देश की जन जागूत में बहुत बड़ी भूमिका रही है आपको ध्यान होगा मन की बात के पिछले एपिसोर्स के दोरां मैंने तीन पतीयोगीताओं का उलेक किया था कॉम्पुटिशन की बात कही थी एक देशभक्ती के गीत लिखना देशभक्ती से जुड़ी आज़ादी के अंदोलन से जुड़ी गटनाओं की रंगोली बनाना और हमारे बच्चों के मन में भव्य भारत के सपने जगाने वाली लोरी लिखी जाए मुझे आशा है कि इन पतीयोगीताओं के लिए भी आप जुरूर एंट्री भी भेज चुके होंगे योजना भी बना चुके होंगे और अपने साथियों से चर्चा भी कर चुके होंगे मुझे आशा है बढ़ चड़ करके हिंदुस्तान के हर कोने में इस कारकम को आप जुरूर आगे बढ़ाएंगे मेरे पैरे देश्वासियों इस शर्चा से अब मैं आपको सीधे वरंदावन लेकर चलता हूं वरंदावन के बारे में कहाँ जाता है कि ये भगवान के प्रेम का प्रत्यक्ष स्वरूफ है हमारे संतों ने भी कहा है यह आसा धरी चित में कहत जथा मतिमोर बुरंदावन सुख रंग कव काहून पायो और यानि बुरंदावन की महिमा हम सब अपने अपने सामर्थ के हिसाब से कहते जरूर है लेकिन बुरंदावन का जो सूख है यहां का जो रस है उसका अंत कोई नहीं पा सकता वो तो असीम है तभी तो बुरंदावन दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता रहा है इसकी छाप आपको दुनिया के कोने कोने में मिल जाएगी पस्चीमी अस्ट्रेलिया में एक शहर है पर्थ क्रिकेट प्रेमी लोग इस जगह से भली भाती परिचीत होंगे क्योंकि पर्थ में अक्सर क्रिकेट मैच होते रहते हैं पर्थ में एक सेक्रेड इंडिया गैलेरी इस नाम से एक आर्ट गैलेरी भी है यह गैलेरी स्वान बेली के एक खुब सुरत ख्षेतर में बनाई गई है और यह आस्ट्रेलिया की एक निवासी जगत तारेनी दासी जी के प्रयासों का नतीजा है जगत तारेनी जी बैसे तो है आस्ट्रेलिया की जन्मे भी वहीं हुआ, लालन पालर भी वहीं हुआ, लेकिन 13 साल से भी अधिक समय वरंदावन में आकर के उन्होंने बिताया उनका कहना है कि फिर आस्ट्रेलिया लोड तो गई, अपने देश वापिस तो गई, लेकिन वो कभी भी वरंदावन को भूल नहीं पाई इसलिए उन्होंने वरंदावन और उसका अध्यत्मिक भाव से जूडने के लिए अस्ट्रेलिया में भी वरंदावन खड़ा कर दिया अपनी कला को ही एक माध्यम बना करके एक अधभूरत वरंदावन उन्होंने बना लिया यहां आने वाले लोगों को कई तरह की कलाकृतियों को देखने का आउसर मिलता है उन्हें भारत के सरवाधिक प्रसिद्ध तिर्थस्तलो वरंदावन नवादीब और जगनातपुरी की परंपरा और सहस्कृति की जलग देखने को मिलती है यहां पर भगवान कृष्ण के जीवन से जूड़ी कई कलाकृतिया भी प्रतसित की गई है एक कलाकृति ऐसी भी है जिसमें भगवान कृष्ण ने गोवर्धन परवत को अपनी छोटी उंगली पर उठा रखा है जिसके नीचे वरंदावन के लोग आहिस्ता ही लिए हुए है जगत तारेणी जी का यह अधिभूत प्रयास वाकई हमें कृष्ण भक्ति की शक्ति का धर्शन कराता है मैं उन्हें इस प्रयास के लिए बहुत बहुत सुपामनाय देता हूँ मेरे पहरे देश्वासियो अभी मैं आस्ट्रेलिया के पर्थ में बने ब्रंदावन के विशे में बात कर रहा था ये भी एक दिल्चस्प इतिहास है कि आस्ट्रेलिया का एक रिस्ता हमारे बुंदेल खंड के जांसी से भी है दरसल जांसी की रानी लक्ष्मिवाई जब इस्ट इंडिया कंपनी के खिलाब कानूनी लड़ाई लड़ रही थी तो उनके वकील थे जॉन लैंग जॉन लैंग मूल रूप से आस्ट्रेलिया के ही रहने वाले थे भारत में रहकर उन्होंने रानी लक्ष्मीबाई का मुकदमा लड़ा था हमारे स्वतंत्रता संग्राम में जांसी और बंदेलखन का कितना बड़ा योगदान है ये हम सब जानते हैं यहां रानी लक्ष्मीबाई और जल्डकारी बाई जैसी विरांगनाय भी हुई और मेजर ध्यांचन जैसे खेल रत्न भी इस ख्षेत्र ने देश को दिये है साथ को वीर्ता केवल युद्ध के मैदान में ही दिखाई जाए ऐसा जरूर है नहीं वता वीर्ता जब एक व्रत बने जाती है और उसका विस्तार होता है तो हर ख्षेत्र में अन्यकों कार्य सिद्ध होने लगते हैं मुझे ऐसी ही वीर्ता के भारे में स्रीमती जोथना ने चिठी लिकर बताया है जालोन में एक पारंपारिक नदी थी नून नदी नून यहां के किसानों के लिए पानी का प्रमुक स्रोध हुआ करती थी लेकिन धीरे धीरे नून नदी लुपत होने की कगार पर पहुँच गई जो थोड़ा बहुत अस्तित्व इस नदी का बचा था उसमें वो नाले में तबदील हो रही थी इसे किसानों के लिए स्विचाय का भी संकर खड़ा हो गया था जालों के लोगों ने इस थित्व को बदलने का बेड़ा उठाया इसी साल मार्च में इसके लिए एक कमिटी बनाई गई हजारों ग्रामिन और स्थानिय लोग स्वता स्पूर्थ इस अभ्यान से जुड़े यहां के पंचायतों ने ग्रामिनों के साथ मिलकर काम करना शुरू किया और आज इतने कम समय में और बहुत कम लागत में यह नदी फिर से जिवित हो गई है कितने ही किसानों को इसका फाइदा हो रहा है युद्दे के मैदान से अलग विर्ता का यह उधारन हमारे देश वास्यों के संकल्ब सक्ति को दिखाता है और ये भी बताता है कि अगर हम ठान ले तो कुछ भी असंभव नहीं है और तब ही तो मैं कहता हूँ सब का प्रयास मेरे पैरे देश वास्यों जब हम प्रकूती का सवरक्षन करते हैं तो बडले में प्रकूती हमें भी सवरक्षन और सुरक्षा देती है इस बात को हम अपने नीजी जिवन में पर अनुभव करते हैं और ऐसा ही एक उधारां तमिनाडु के लोगों ने व्यापक्स तरपर पस्तूत किया है। ये उधारां है तमिनाडु के तुतुकुडी जिलेगा। हम जानते हैं कि तत्रिये इलाकों में कई बार जमीन के डूबने का खत्रा रहता है। तुतुकुडी में भी कई छोटे आइलेंड और टापू ऐसे थे जिनके समुद्र में डूबने का खत्रा बढ़ रहा था। यहां के लोगों अले और विशेशक्योंने इस प्राकृतिक आपदा का बचाओ प्रकृति के जरिये ही खो जा। यह लोग अब इन टापूँओं पर पादमेरा के पैड लगा रहे हैं, यह पैड साइकलोन और तुभानों में भी खड़े रहते हैं और जमीन को सुर्क्षा दीते हैं, इनसे अब इस लांके को बचाने का एक नया भरोसा जबा है। चाथियों, प्रकृति से हमारे लिए खत्रा तभी पैडा होता है जब हम उसके संतुलन को बिगारते हैं या उसकी पवित्रता नश्ट करते हैं। प्रकृति मा की तरफ हमारा पालन भी करती हैं और हमारी दुनिया में नएने रंग भी भरती हैं। अभी मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था, मेगा लैफ में एक फ्राइंग बोड की तस्वीर खुब बाइरल हो रही है। पहली ही नजर ये तस्वीर हमें आकरसित करती हैं। आप में सभी जादाता लोगों ने इसे ऑनलाइन जरूर देखा होगा। हवा में 33 नाव को जब हम करीब से देखते हैं तब हमें पता चलता है कि ये तो नदी के पानी में चल रही है। नदी का पानी इतना साफ है कि हमें उसकी तलहटी दिखती है और नाव हवा में 33 लगने लग जाती है। हमारे देश में अनेक राज हैं अनेक शेत्र हैं जहां के लोगों ने अपनी प्रकृतिक वरासत के रंगों को संजोकर रखा हैं इन लोगों ने प्रकृति के साथ मिलकर रहने की जीवन शेली आज भी जीवित रखी हैं कि हम सब के लिए भी प्रेरणा है, हमारे आसपास जो भी प्राकूरतिक सहुसादन है, हम उन्हें बचाएं, उन्हें फिर से उनका अस्तली रूप लोटाएं, इसी में हम सब का हीत है, जग का हीत है, मेरे पहरे देशवासियो, सरकार जब योजनाएं बनाती है, बजट खर्च करती है, समय पर परियोजनाओं को पूरा करती है, तो लोगों को लगता है कि वो काम कर रही है, लेकिन सरकार के अनेक कारियों में, विकास के अनेक योजनाओं के बीच, मानविये संबेदनाओं से जुड़ी बाते हमेशा एक अलग सुख देती है, सरकार के प्रयासों से, सरकार की योजनाओं से, कैसे कोई जीवन बढला, उस बढले हुई जीवन का अनुभव क्या है, जब ये सुनते हैं, तो हम भी संबेद्नाओं से भर जाते हैं, ये मन को संतोज भी देता है, और उसी योजना को लोगों तक पहुँचाने की प्रेना भी देता है, एक प्रकार से ये स्वांतह सुकाई तो है, और इसलिए आज मन की बात में हमारे साथ तो ऐसे साथे भी जू भारत योजना की मदद से अपना इलाज कराया, और एक नई जिन्दगी की शुरुवात की है, हमारे पहले साथी हैं, राजेश कुमात प्रजाबती, जिने रजैरों की बिमारी हार्ट की समश्या थी, तो आईए राजेश जी से बात करते हैं, राजेश जी नमस्ते, नमस् होगा, फिर किसी और डॉक्टर के पास गए होंगे, फिर आप निलने नहीं करते होंगे, या करते होंगे, क्या क्या होता था? जी मुझे हाड में प्राबलम सर आ गए थी, मेरे सीने में जनन होती थी सर, फिर मैंने डाक्टर को दिखाया, डाक्टर में पहले तो बता हो सकता बेटा तुमारे एसिट होगी, तो मैंने काफी दिन एसिट की दवाई कराई, उससे जब मुझे फाइदा नहीं हुआ फिर प्राबलम सर आक्टर कपूर को दिखाया, उन्होंने गाई तो आप तुमारे जो लच्छर इस बता चलेगा तो उन्होंने रिफर किया मुझे स्रीराम मुर्थी में, उससे मिले हम अमरे सखरवाल जी से, तो उन्होंने बताया ये तो तो तुमारी नफ्स प्लाकेज है, त और इसमें कितना खर्चा आएगा उन्होंने काड है आइसमान वाला जो प्रियम जी ने बना के दिया तो हमने आशार है हमारे पास है और साड़ा इलाज उसी काड से हुआ है आपके परिवार में भी पिता जी को या किसी माता जी को या इस प्रकार का पहले रहा है कि यह आईशमान कार्ड बारत सरकार या कार्ड देती है गरीबों के लिए एक बहुत बड़ी योजना है तो यह आपको पता कैसे चला सर यह तो इतनी बड़ी योजना करीब हाथी बहुत किस से बेनीफिट मिलका और इतना खुष है सर हमने तो हास्बिटल में देगा कि इस कार्ड से कितना लोगों सोलिध मिलती है जब दक्टर से कहता कार्ड मेरे पास है सर तो धाक्टर कहता थीकust कार्ड लेका आई है मैं उसी कार्ड से आपका इलाज करताओँ लगा अचा कार्ड चारड ने होता तो आपको कितना खर्चा बोला था ड्रक्टर ने तो राजेश जी आपको अभी संतोस है और तब यह ठीक है? जी सर आपका बहुत बहुत धन्वाग साथ और आपकी उमर भी इतनी लंबी होगी हमेशा सट्टा में ही रहे हैं हमारे परवार के लोग भी आप से इतना खुश है हम क्या कहें आप से राजेश जी आप मुझे सत्ता में रहने के शुबकामना मत दीजिए मैं आज भी सत्ता में नहीं हूँ और भविश में भी सत्ता में जाना नहीं चाहता हूँ मैं सिर्फ सेवा में रहना चाहता हूँ मेरे लिए ये पद, ये प्रधान मंत्री, ये सारी चीजे, ये सत्ता के लिए है ही नहीं भाई, सेवा के लिए है, सेवा ही तो चाहिए हम लोगों को और क्या, देखिए गरीबों के लिए, ये आयुश्मान भारत योजना, ये अपने आप में, ये सर बहुत बढ़िया चीज इसे जितने गरीब परिवार है आपके आसपास, उनको अपनी ये कैसे आपको लाब हुआ, कैसे मदद मिली, ये बताईए, बिल्कुल बताएगे सर, और उनको कहिए, कि बेबी ऐसा कार्ड बनवा ले है, ताकि परिवार में पता नहीं कब क्या मुसिबत आ जाएं, और होता है, जैसे आपको ये हार्ट का टॉब्लेव हुआ, तो कितने महीने तक आप कामी नहीं कर पाए होंगे, आप तो दस कदम नहीं चलबाते हैं, जीना नहीं चुरबाते थे सर, बस तो आप प्रजेश जी, मेरे एक अच्छे साथी बनके, जितने गरीबों को, आप ये आ पाईश्मान भारत योजना ये गरीबों के लिए है, मद्यमबर के लिए है, सामाने परिवारों के लिए है, तो गर गर इस बात को पहुचाएंगे आप, बिरकुल पहुचाएंगे सर, हम तो वहीं तीन दुरुके ना, आस्पिटल में सर, तो विचारे बहुत लोगा है, पारी सुद्दाय हमको बताई, काड होगा तो फिरी में हो जाएगा, चलिए राजे जी, आप अपने आपको स्वस्त रखिए, थोड़ी शरीर की चिंता करिए, बच्चों की चिंता किजिए, और बहुत प्रगेती जी जी, मेरी बहुत चुब कामना है आपको, साथियों, ह हम सुख देवी जी से पहले उनके दुख की बात सुनते हैं, और फिर सुख कैसे आया, वो समझते हैं। तो ऑप्रिजन हुगा है मेरा रियाग ऑफ्ष्टल में। आपके आयो कितनी है, सुख देवी जी? उमर 40 साल। चालिस साल। और सुख देवी को बीमारी हो गई? बीमारी तो मुझे 15-16 साल दे लग गई। अरे बहुपड़े, इतनी छोटी आयो में, घुटने आपके खरा हो गई। तो 16 साल से 40 साल की उमर तक आपने इसका इलाजी नहीं करवाया? नहीं करवाया था, धर्द की दवाई खाते रहे, चोटे-मोटे डॉक्टर ना पहते, देशी दवाई है, बैसी दवाई है, ठेला चाब डॉक्टर ना पहते, उनसे गोटना चल वे पही खराब हो हाँ, और आईश्मान कार्ड से गरीबों को मुफद में उपचार होता है पता था? अच्छा डॉक्टर ने पहले अगर कार्ड ना होता तो कितना खर्चा बताते थे? दाई लाग रुपे, तीन लाग रुपे, छे साथ सान से परी हूँ खाट में, जे केती थी ये बगवान मुझे ले लेकर, मुझे नहीं जीडा छे साथ साल से खाट में थी बापरे बाप? अहाँ बुलकुल उठा बैठा नहीं जाते बच्चे बैठाते ले तो अभी आपका गुटना पहले से अच्छा हुआ है? मतलब आईश्वान भारत का कार्ड आपको सच्मिज में आईश्वान बना दिया? बहुत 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 बनवाद आप इस विजना की वज़े से ठीक हो गई, अपने पैरन के खड़ी हो गई तब तो बच्चों को भी आनन दाता होगा? बच्छी नोगों तो बहुत भी परेशान ही होती थी, अब मा परेशान है तो बच्चा भी परेशान है? देखें हमारे जीवन में सबसे बड़ा सुख हमारा स्वास्ती ही होता है, ये सुखी जीवन सबको मिले, यही आईश्मान भारत की भावना है चलिए सुख देवी जी मेरी आपको बहुत बहुत सुख कामना है फिर से एक बार आपको रादे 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 नवास्टे मेरे प्यारे देश वासियों युवाओं से समरुद हर देश में तीन चीजे बहुत माइने रखती है और वही तो कभी कभी युवा की सच्ची पहचान बन जाती है पहली चीज है आईडियाज और इनोवेशन दूसरी है जोखिम लेने का जज़बा और तीसरी है can do spirit यानि किसी भी काम को पुरा करने की जिद चाहे परिस्तित्या कितनी भी विप्रित क्यों न हो जब ये तीनों चीजें आपस में मिलती है तो अभुत पुर्व प्रणाम मिलते हैं चमतकार हो जाते हैं आज कल हम चारों तरब सुनते हैं start-up, start-up, start-up सही बात हैं ये start-up का यूग है और ये भी सही है कि start-up की दुनिया में आज भारत विश्व में एक प्रकार से नेत्रुत्व कर रहा है साल दर साल start-up को record निवेश मिल रहा है ये छेत्र बहुत तेज रप्तार से आगे बढ़ रहा है यहां तक कि देश के छोटे-छोटे शहरों में भी start-up की पहुँच बढ़ी हैं आज कल यूनिकॉन शब्द खूब चर्चा में है आप सबने इसके बार में सुना होगा यूनिकॉन एक ऐसा start-up होता है जिसका valuation कम से कम एक billion dollar होता है याने करीब करीब 7000 करोड रुपिय से जादा साथियों साल 2015 तक देश में बमुश्किल 9 या 10 यूनिकॉन हुआ करते थे आपको ये जानकर बेहत खुशी होगी कि अब यूनिकॉन की दुनिया में भी भारत तेज उड़ान भर रहा है एक रिपोर्ट के मताबिक इसी साल एक बड़ा बड़ावाया है सिर्फ 10 महिनों में ही भारत में हर 10 दिन में एक यूनिकॉन बना है ये इसलिए भी बड़ी बात है क्योंकि हमारे यूवाओं ने ये सफलता कोरोना महामारी के बीच हासिल की है आज भारत में 70 से अधिक यूनिकॉन हो चुके हैं याने 70 से अधिक स्टार्ट अप ऐसे हैं जो एक बिलियन से जाजा के वैल्यूएशन को पार कर गए हैं साथियों स्टार्ट अप की सफलता के कारण हर किसे का उस पर ध्यान गया है और जिस प्रकार से देश से विदेश से निवेशकों से उसे समर्थन मिल रहा है शायद कुछ साल पहले उसके कोई कलपना भी नहीं कर सकता था साथियों स्टार्ट अप के जर्ये भारतिय युवा ग्लोबल प्रॉब्लम्स के समाधान में भी अपना योगदान दे रहे हैं आज हम एक युवा मयूर पाटिल से बात करेंगे उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर पॉलूशन की प्रॉब्लम का सॉलूशन देने का प्रयास किया है मयूर जी नमस्ते नमस्ते सर्दी मयूर जी आप कैसे हैं बहुत बढ़िया सर आप कैसे हो मैं बहुत पसंद नहूँ अच्छा मुझे बताइए कि आज आप कुछ स्टार्ट अप की दुनिया में है और बेस्ट में से और बेस्ट भी कर रहे है environment का भी कर रहे है थोड़ा मुझे अपने बारे में बताइए कि काम के बारे में बताइए और इस काम के पीछे आपको विचार कहां से आया नहीम कालेज में और उसका मैंने करीब करीब 62 किलोमेटर पर लिटर तक माइलेज बढ़ा दिया था तो वहां से मुझे ये प्रेरना मिली कि कुछ ऐसा चीज बनाएं जो मास प्रोडक्शन कर सकते हैं तो बाकी बहुत सारे लोगों को उसका फाइदा होगा तो 2017-2018 में हम लोगों ने उसका टेक्नलोजी डेवलप किया और Regional Transport Corporation में हम लोगों ने 10 बसेस में वो यूज किया उसका result चेक करने के लिए और करीब-करीब हम लोगों ने उसका 40% इमेशन उसका कम कर दिया बसेस में अब ये टेकनोलोजी जो अपने होजी है उसका पेटनेंट वोगेरे करवा लिया हाँ जी पेटन्ट हो गया ये साल में हमें पेटन गरांट होके आ गया और आगे इसको बढ़ाने का क्या प्लान है आपका किस प्रकार से कर रहें जैसे बसका रिजल्ट आ गया उसके भी सारे चीज़े बाहर आ गई होगी तो आगे क्या सोच रहें सार्टटप इंडिया के अंदर नीतिया योक से अटल न्यू इंडिया चैलेंज जो है वहाँ से हमें गरांट मिला और वो गरांट के बेसिस पे हम लोगों ने अभी साक्टरी चालू किया जहां पे हम एर सिल्टर्स का मैनेफक्चरिंग कर सकते हैं सारथ सरकार की तरब से कितना ग्रांट मिला आपको 90 लेक्स नाइंटी लेक्स और उससे आपका काम चल गया है अभी तो चालू हो गया है प्रोसेस में है आप कितने दोस्त मिलकर के कर रहे हैं सब हम लोग चार लोग है सब और चारों पहले साथ में पढ़ते थे और उसी में से आपको विचारा है आगे बढ़ने का? हाजी हाजी हम कॉलेज में ही थे कॉलेज में हम लोगे ने सब सोचा और ये मेरा इडिया था कि मेरा मोटर साइकल के एक epic कम हो जाए और माईलेज बढ़ जाए हाजाありがとうございます pens 오른 परियावरण के समस्या को एड्रेस करने के लिए आपने बिड़ा उठाया और ये हमारे देश के युवाओं का ये सामर्ती है कि कोई भी बड़ी चुनावती उठा लेते हैं और रास्ते खोज रहे हैं मेरी तरब से आपको बहुत शुक्त पामना हैं बहुत बहुत धन्यवाद साथियों कुछ सालों पहले यदि कोई कहता था कि वो बिजनेश करना चाहता है या एक कोई नई कमपनी शुरू करना चाहता है तब परिवार के बड़े बुजूर्ग का जवाब होता था तुम नोकरी क्यों नहीं करना चाहते हैं? नोकरी करोना भाई अरे नोकरी में सिकुरिटी होती हैं सेलरी होती हैं जंजर भी कम होती हैं लेगर आज यदि कोई अपनी कमपनी शुरू करना चाहता है तो उसके आज पास के सभी लोग बहुत उत्साहित होते हैं और इसमें उसका पूरा सपोर्ट भी करते हैं साथियों भारत की ग्रोफ स्टोरी का यह टर्निंग पॉइंट है जहां आप लोग सिर्फ जौब सीकस बनने का सपना नहीं देख रहें बलकि जौब क्रियेटर्स भी बन रहे हैं इससे विश्व मंच पर भारत के स्थिती और मजबुत बनेगी मेरे प्यरे देखवासियों आज मन की बात में हमने अमरित महोत्सःव की अमरित काल में कैसे हमारे देखवासी नए नए संकलपों को पुरा कर रहे हैं इसकी चर्चा की और साथ ही दिसम्बर महने में सेना के शौरिय से जुड़े हुए आउसरों का भी जिकर किया दिसम्बर महने में ही एक और बड़ा दिन हमारे सामने आता है जिससे हम प्रेना लेते हैं ये दिन है छे दिसम्बर को बाबा साब आम बेड़ करकी पुन निती थी बाबा साहाब ने अपना पूरा जीवन देश और समाज के लिए अपने कर्तव्यों के निर्वहन के लिए समर्पित किया था हम देशवासी ये कभी न भूलें कि हमारे सम्रिधान की मुल्भावना हमारा सम्विधान हम सभी देश्वासियों से अपने अपने कर्तव्यों के निर्वहन के अपेक्षा करता है तो आईए हम भी संकल्प लें कि अमृत महसों में हम कर्तव्यों को पूरी निष्ठा से निभाने का प्रयास करेंगे यही बाबा साहिब के लिए हम्यारी सच्ची सद्धान दिली होगी साथियों अब हम दिसंबर महिने में प्रवेश कर रहे हैं स्वाभाविक है अगली मन की बात 2021 की इस वर्ष की आखरी मन की बात होगी 2022 में फिर से यात्रा शुरू करेंगे और वहां आपसे धेर सारे सुजाओं की अपेक्षार करता ही रहता हूँ करता रहूंगा आप इस साल को कैसे बिदा कर रहे हैं नए साल में क्या कुछ करने वादे हैं ये भी जुरूर बताईए और हाँ ये कभी मत भूलना कोरोना अभी गया नहीं है सावधानी बरतना हम सब की जिम्मेवारी है बहुत बहुत धन्यवाद